जाहिन सातियों वनसी का आल जाबिंदी चैनल में स्वागत है सातियों एक और वाकेंसी आई हुई है जो कि इंडियन आर्मी के तुरू आई हुई है जो कि उसको टीटोरियल आर्मी आपिसर की वाकेंसी आई हुई है सातियों टीटोरियल आर्मी का मतलब होता है प्रादेशिक सेना पार्ट टाइम में इनको ड्यूटी मिलती है पार्ट टाइम बोला जाता है यानि जो सातियों देश का सेवा करना चाहते हैं तो इंडियन आर्मी ने मोका दिया है टीटोरियल आर्मी के लिए टीटोरियल आर्मी का मतलब होता है प्रादर्शिक सेना होता है उसमें पार्ट टाइम के लिए रखा जाता है जो अच्छे काम करते हैं अच्छे ड्यूटी करते हैं उनको फुल यानि पर्मनेंट भी कर दिया जाता है तो साथियो बताना चाहता हूं टिटोरियल आर्मी की जो बाकेंसी निकली हुई है तो इसमें कितना पोस्ट है कब तक आप लोग को फार्म आलाइन करना है सारा जनकारी इस वीडियो में बताऊंगा तो साथियो वनसी का आ कर दिया है तो इस चैनल के माध्यम से बता चले तो साथियो बताना चाहता हूं टिटोरियल आर्मी की जो बाकेंसी निकली हुई है तो यह आप इसर रहंकी बाकेंसी है बाकेंसी थै ट्रीटोरियल बोलते हैं यानी पार्ट टाइम के लिए रखा जाता है देश सेवा का मोका दिया जाता है तो साथ यो बता देना चाहता हूं टोटल बाकेंसी इसमें 13 पोस्ट है और साथ यो बता दें फार्म कफ से स्टार्ट हो रहा है एक शाथ साथी या-कार्टेट हैं साथीयो बताना चाहता हूं एड़ोकेशन ालिफिकेशन क्या माँंगा हुआ है तो इसमें एड़ोकेशन्क्न पैज़िकेशन needs योगिता माँंगा है भी ये बी हड़ी और साथेयो बताना चाहता हुँ General OBC, AC, ST के Candidate का दूसरो फिस रखा गया है Center Examination यानि इसका जो परिच्छा है सातियो तो All India में कहीं पर भी हो सकता है लखनव में भी हो सकता है, कहीं पर भी हो सकता है, पुने में भी हो सकता है और साथियों बताना चाहता हूँ, male candidate के लिए 12 post है, female candidate के लिए एक post है और साथियों online start हो गया है, आप लोग जाकर online करिए, जिसके पास जो साथी BA, BSC भी कम किये हैं, वो साथी आर्मी, tutorial आर्मी में भरती होकर, आप इसर रैंक में भरती होकर देश सेवा कर सकते हैं पार्ट टाइम के लिए उनको मोका मिला है, अच्छे काम करेंगे तो उनको permanent भी कर दिया जाता है, साथियों, वनसी का आल जाविंदी चैनल को सस्क्राइब करिए, और आल पे किलिक करिए ताकि आने वाला जो भी बाइकेंसी हो, इस चैनल के माद्यम से पता चले, साथियों, साथियों, जो वीडियो बनाया था टिटोरियल आर्मी की, उसमें एज बाउंडेंशन के बारे में नहीं बता पाया, तो बता देना चाता हूं, साथियों, एज जो उसमें मांगा गया है, 18-42 वर्स के कंडिडेट उसमें आवेधन कर सकते हैं, धन्यवाद साथियों, जो वीडियो बनाया था टिटोरियल आर्मी की, उसमें एज बाउंडेंशन के बारे में नहीं बता पाया, तो बता देना चाता हूं, साथियों, एज जो उसमें मांगा गया है, 18-42 वर्स के कंडिडेट उसमें आवेधन कर सकते हैं, धन्यवाद